हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है StudyIQ PCS चैनल पे। मेरा नाम है विकास और एक बार फिर से मैं हाजिर हूं ro aro संपूर्ण सीरीज को लेके, जहां पे हम डिस्कस करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ro ARO यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की, जो कि Uttar Pradesh public service commission करवाता है, आयोजित करवाता है। ये पार्ट फोर है, जैसा आप थंबनेल से समझ गए होंगे। पहले तीन पार्ट में हमने मॉडर्न हिस्ट्री कवर की, आज हम मॉडर्न हिस्ट्री का अंतिम भाग लेंगे, इसके बाद अन्य सब्जेक्ट से जुड़ेंगे। और एक चीज, पैरेलली हम हिंदी जो साठ नंबर का प्रश्न पत्र आता है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे। बात की जाए स्टडी आईक्यू की, तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया, बीस अक्टूबर से ro aro के शानदार रूप से क्यूरेटेड कोर्स शुरू हो रहे हैं। आप study I Q dot com पे विजिट करके उन कोर्स को देख सकते हैं, समझ सकते हैं और अच्छा लगे तो खरीद सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। एक बात और, बहुत सारी बातें हैं कहने के लिए, लेकिन जिस तरीके से कोर्स गढ़ा गया है, जिस तरीके से चीजों को डिजाइन किया गया है, अगर आपने इससे पहले कभी कोई भी आयोग की परीक्षा नहीं दी है और अगर दी भी है और सफलता नहीं प्राप्त हुई है, तो इससे बेहतर कोर्स कोई नहीं हो सकता। लाइव कक्षाएं हो, हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम से क्रक्स देना हो या उसका करंट अफेयर्स का कवर हो, हिंदी का कवर हो, संपूर्ण रूप से मुख्य परीक्षा यानी मेंस जो होता है ro ARO का, उसको कवर करना हो, सब कुछ ही समाहित है। साथ में आपके डाउट सेशंस, उसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डिटेल्ड एनालिसिस सब दिया जाएगा आपको उस कोर्स में। तो आप study I Q dot com पर विजिट करके उस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे कमेंट बॉक्स में या पिंड कमेंट में वो भी आपको डिटेल मिल जाएगी। तो बहुत देर ना करते हुए शुरू करते हैं पार्ट फोर, जहां पे हम पीवाईक्यूज को डिस्कस करेंगे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के जो आ चुके हैं, और हम देखेंगे कि ट्रेंड किस तरीके से बदलता है, ऑप्शंस में कैसे उत्तर छुपे रहते हैं और ऑप्शंस को जब पीवाईक्यू हम सॉल्व करते हैं तो कैसे देखना चाहिए। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है, इन नाइनटीन ओ सिक्स, उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी कहां पे? उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की फाउंडेशन स्टोन कहां रखा गया? तो देखिए, एक चीज इस पे और क्लियर कर लूं, ऑल दो हम सबको पता है कि एक मिनट, उत्तर है इसका ढाका, ढाका में इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन एक कंफ्यूजन कई बार होता है और कुछ बच्चों ने जब लाइव क्लासेस में हम इसको जब डिस्कस करते हैं तो बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं कि सर कई जगह उन्नीस सौ छह आता है, कुछ कुछ जगहों पे हमको उन्नीस सौ सात दिख जाता है, क्या कंफ्यूजन है? मैं इसको क्लियर कर दूं कि ये जो स्थापना हुई थी ये दिसंबर 1906 की थी। इसलिए अब चूंकि सेशंस लंबे चलते हैं तो हो सकता है कि इसकी कुछ गतिविधियां 1907 तक पहुंची हों, इसलिए कुछ लोगों ने मेंशन किया हो, तो कंफ्यूज नहीं होना है। जो ऑफिशियल ईयर माना जाता है वो 1906 ही माना जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे लाहौर अधिवेशन जो उन्नीस सौ उनतीस वाला है, वहां पे भी कंफ्यूजन होता है, वो भी दिसंबर में था, लास्ट दिसंबर में था, तो कंफ्यूज नहीं होना है, करेक्ट रहना है, फैक्ट्स को लेके क्लियर रहना है। कोई कंफ्यूजन हो तो स्टैंडर्ड बुक्स देखनी है, ठीक है। किसी भी अर्जी फर्जी किताबों को या जो गाइड्स होती हैं या कोई भी नॉर्मल चैनल नहीं, स्टैंडर्ड किताब खोलिए, करेक्ट उत्तर मिल जाएगा आपको। तो द आंसर इज ढाका, जो कि अब बांग्लादेश में, बांग्लादेश की राजधानी है। Morley Minto reforms bill was passed in, अभी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के बारे में, मॉर्ले मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के बारे में और मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के बारे में, ठीक है। तो ये 1909 में और ये 1919 में। अब चूंकि उत्तर में इसका है 1909, B option is right, but the thing is कि फेमस क्यों है, वाई? तो इसमें दो लोग हैं, एक है मिस्टर मॉर्ले, एक है मिंटो। मिंटो साहब जो थे ये वायसराय थे उस समय भारत के, और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात इससे निकल के आती है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म से, वो आती है the idea of communal electorate, ठीक है। और जो मिंटो साहब हैं इनको फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट भी कहा जाता है, ठीक है। जो सांप्रदायिक निर्वाचन था उसका पिता कहा जाता है, फादर कहा जाता है कि इसको क्या कहते हैं, मिंटो साहब को, ठीक है, लॉर्ड मिंटो को। और 1909 के जो रिफॉर्म थे जिनको हम सामने देख रहे हैं, इन्होंने नींव डाली भारत में एक फूट की। देखिए, मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई थी, कोई बात नहीं, और भी संगठन थे उसके पहले भी, तमाम संगठन थे, लेकिन खाई बनाने का जो काम किया वो इस रिफॉर्म ने किया। सेपरेट इलेक्टोरेट, मुस्लिम मुस्लिम को वोट करेगा, हिंदू हिंदू को वोट करेगा, तो मुस्लिम हिंदू के बीच की खाई बनेगी, भाई उसको मुस्लिम से मतलब है तो हिंदू की क्या ही बात करेगा। तो कहीं ना कहीं एक बेस स्तर की खाई तो वहां पे उन्होंने बना दी थी। बाद में तमाम उसकी गतिविधियों ने, चाहे वो टू नेशन थ्योरी हो या इस तरह की चीज़ों ने आग में घी का काम किया और फिर फाइनली उन्नीस सौ सैंतालीस में देश बढ़ गया था। तो the answer is 1909, 1909। Next, the Lucknow session of Indian National Congress that took place in 1916 was presided over by, जो कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन था 1916 का, उसके अध्यक्ष कौन थे? पिछले में भी डिस्कस किया था, क्लैरिफिकेशन भी किया था। अंबिका चरण मजूमदार जो थे वो उसके अध्यक्ष थे। और उसका जो नेक्स्ट सेशन हुआ था 1917 में, उसकी अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। ये कोलकाता में हुआ था, ठीक है, this, this happened in Kolkata and ये वाला जो हुआ था ये लखनऊ में हुआ था, ठीक है। तो you should not be get, you should not get confused with Annie Besant, although even the six जो 1916 का सेशन था इसमें भी एनी बेसेंट बहुत एक्टिव थी, लेकिन उन्होंने अध्यक्षता की अगले सेशन की, कंफ्यूज नहीं होना है। The answer is AC Majumdar, the right answer is AC Majumdar. Who made the agreement between Muslim League and Congress in 1916? This is called the Lucknow Pact. तो इसमें, अ, मध्यस्थता किसने की थी अगर बात की जाए तो देखिए ये भी शामिल थे, ये भी शामिल थी, एनी बेसेंट भी शामिल थी, उन्होंने भी प्रयास किए थे, बाल गंगाधर तिलक ने प्रयास किए थे। एक बात और, यही वो सेशन था 1916 का जब जो, अ, क्या कहते हैं गरम दल और नरम दल थे, ठीक है, जो एक्सट्रीमिस्ट थे और जो मॉडरेट थे, इनका मिलाप होता है 1916 में, ठीक है। तो बाल गंगाधर तिलक कांग्रेस में वापस से जुड़ते हैं अपनी उपयोगिता के चलते, अपनी योग्यता के चलते और अपनी इंपॉर्टेंस और अपने व्यक्तित्व के चलते जुड़ते हैं, और फिर वही प्रतिनिधित्व करते हैं क्या कि लखनऊ पैक्ट हो जाए और थोड़ी सी दोनों में जुड़ाव हो जाए, दोनों पार्टियों में, कांग्रेस में और मुस्लिम लीग में। तो the correct answer is Bal Gangadhar Tilak, although N ये इसको इग्नोर कर दीजिएगा, वो प्रॉब्लम है। एनी बेसेंट भी कहीं ना कहीं उसमें जुड़ी रहती हैं, पर मोस्ट जो, अ, अप्रोप्रिएट आंसर होगा वो that was Bal Gangadhar Tilak, ठीक है। Who among the following did not contribute to the Home Rule League, ठीक है। अब पूछ रहा है कि इनमें से होम रूल लीग में किसने नहीं कंट्रीब्यूट किया। इन्होंने, इनकी सेपरेट होम रूल लीग ही चलाई थी, ये हो नहीं सकता। एनी बेसेंट, इन्होंने अपनी खुद की एक अलग होम, दोनों ने अलग अलग होम रूल लीग चलाई थी, ठीक है। एस एस, एस सुब्रमण्यम अय्यर, ये भी इससे जुड़े हुए थे, लेकिन इसमें जो ये ऑप्शन है टी एस एलकॉट, ठीक है, टी एस एलकॉट का जो ऑप्शन आता है, ये एनी बेसेंट से तो जुड़े हैं, मतलब थियोसॉफिकल सोसाइटी से तो जुड़े हैं, लेकिन ये होम रूल लीग मूवमेंट से नहीं जुड़े थे। तो the correct answer is T S Olcott. He was associated with the Theosophical Society, जिससे एनी बेसेंट भी जुड़ी हुई थी, but he was not associated with, uh, क्या कहते हैं होम रूल लीग मूवमेंट। तो madam Blavatsky, colonel Olcott, Theosophical Society different, Home Rule League, Bal Gangadhar Tilak, Annie Besant different, although Annie Besant also has connection with Theosophical Society. Confuse नहीं होना है, करेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट, एक मिनट, ठीक है, अगला प्रश्न, करमचंद गांधी वाज दीवान ऑफ। अब देखिए करमचंद गांधी की बात कर रहा है, ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी जी का नाम था, Karamchand Gandhi was his father, ठीक है, पोरबंदर। तो नाउ द थिंग इज कि वो सिर्फ पोरबंदर के थे नहीं, वो रा-, पोरबंदर, राजकोट, बीकानेर, इन तीनों जगहों के दीवान थे, ठीक है। थोड़ा सा पहले जाइए, हमने इलाहाबाद संधि की बात की थी, वहां पे दीवानी राइट्स की बात की थी, तब हमें पता था कि दीवानी राइट्स का एक्सटेंशन किस तरीके से होता है।
जब आप मध्यकालीन भारत यानी मेडिवल हिस्ट्री खत्म कर रहे होंगे और आधुनिक भारत के इतिहास यानी मॉडर्न हिस्ट्री को पढ़ रहे होंगे, वो जो टाइम है ना, वो जो समय है ना, उस समय सोसाइटी, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर और एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, तब आप इन चीज़ों में कंफ्यूज नहीं होंगे। मैं हमेशा से आग्रह करता हूं कि ये जो फेज है ना, जहां पे मुगलों का पतन हो रहा है हम पढ़ते हैं, और जहां पे, अ, अंग्रेज मजबूत होते हैं और फिर जो तमाम रीजनल पावर्स मजबूत होती हैं, इस फेज को अमूमन इग्नोर कर दिया जाता है। लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो बहुत महत्वपूर्ण फेज है। नए भारत का निर्माण यहां से शुरू होता है, चाहे वो अंग्रेजों के द्वारा हो, लेकिन अंग्रेज इतनी मतलब हरकतें ऐसी कर देते हैं कि हम लोग वापस आते हैं, अ, नेशनलिज्म की भावना शुरू होती है, फिर करते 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 फाइनली उन्नीस सौ चालीस में हमें आज़ादी मिलती है। लेकिन एक जो प्रॉपर प्रोसेस जो शुरू होना होता है ना फॉर्मेशन का, वो उस समय से शुरू होता है जब मॉडर्न हिस्ट्री की शुरुआत हम पढ़ते हैं। तो रियासतों का जो की बात जब होती है, जब नए नए इंडिविजुअल रियासतें बनती हैं, चाहे हैदराबाद हो चाहे मैसूर हो, इन सब की बात जो हम करेंगे, इन सब चीज़ों को देखना पड़ेगा। तो इनको एक पर्टिकुलर ऑर्डर में आप पढ़ने की कोशिश किया कीजिए। So the answer is all of the above, ठीक है, मतलब ये ऑफ कोर्स this is this, तो this is the correct answer, all of the above. Name of the magazine published by Mahatma Gandhi during his stay in South Africa, ठीक है। अब इसमें कुछ मैगजीन है, Navjivan, India Gazette, Afrikaner, now this Indian Opinion. हम बात करें गांधी जी जब साउथ अफ्रीका गए, साउथ अफ्रीका में उन्होंने बहुत सारे कार्यों को किया। आपको पता है ना कि दादा अब्दुल्ला जो एक मर्चेंट थे उनके केस के सिलसिले में गए, फिर वहां बस गए, देखा कि वहां के जो ब्राउन्स हैं या जो इंडियंस हैं, ठीक है, उन सब के साथ क्या स्तर का भेदभाव हो रहा है। उन्होंने देखा कि कैसे शादी से लेके उनके, अ, बाउंड्री के पार एक पर्टिकुलर मूवमेंट के लिए भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, शादियों को मान्यता ही नहीं है, जो अलग लेवल का उन पे रिग्रेसिव अत्याचार किया जाता था वो अलग। इन सबको डॉक्यूमेंट करते थे वो इंडियन ओपिनियन के तौर पे। और आप सबको पता है ना, एक उन्होंने टॉलस्टॉय फॉर्म बनाई थी, टॉलस्टॉय जो लियो टॉलस्टॉय से प्रभावित थे, लियो टॉलस्टॉय के नाम पे टॉलस्टॉय फॉर्म बनाई थी, वहां पे वो रहते थे और इस तरह के जो पब्लिकेशन थे, लेख थे, लिखा करते थे। तो the answer is Indian Opinion, ठीक है। The twin principles of Mahatma Gandhi's Ram Rajya were, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ट्विन प्रिंसिपल्स कौन थे महात्मा गांधी के राम राज्य के। तो इसमें पहला है abolishment of untouchability and, uh, temperance, अगला है truth and non violence, next है khadi and spinning wheel, next है right means and right ends. अब देखिए गांधी जी जुड़े हुए थे इन सबसे, ऐसा नहीं कि इनमें से किसी की बात उन्होंने न की हो, लेकिन जब बात आती है राम राज्य की, the key word is Ram Rajya, इसके दो प्रिंसिपल्स किनको मानते हैं, the truth and the non violence, सत्य और अहिंसा।
सत्य एवं अहिंसा को वो प्रमुख अस्त्र मानते हैं। राम राज्य जो वो संकल्पना में लाते हैं, जो उन्होंने इमेजिन किया था, उसमें सत्य और अहिंसा उनके दो प्रमुख अस्त्र होते हैं। So the answer is truth and non violence. Next, in which of the following railway stations of South Africa Mahatma Gandhi was thrown out of the train? वो कौन सा स्टेशन था जहां पे महात्मा गांधी को, साउथ अफ्रीका का वो कौन सा स्टेशन था जहां पे महात्मा गांधी को स्टेशन से, गाड़ी से सॉरी, बाहर फेंक दिया गया? ठीक है, अब पहला है Johannesburg, Pietermaritzburg, Durban, Pretoria. Now कहानी क्या थी? फर्स्ट क्लास का टिकट लेके गांधी जी बैठ जाते हैं। तमाम वो ट्रांसवाल से लेके तमाम जर्नी किया करते थे, अपनी रिसर्च को लेके, दादा अब्दुल्ला के केस को लेके जाया करते थे। तो एक बार की फर्स्ट क्लास का वो टिकट लेते हैं, ट्रेन में बैठते हैं, बट था क्या कि वहां पे कोई वाइट आता है, गोरी चमड़ी वाला, वो कहता है कि coolies and browns are not allowed in first class, इनको वैन वाले डिब्बे में भेज दो। गांधी जी कहते हैं मैंने टिकट लिया है, मेरा हक है। वो कहते हैं कि we don't care about your rights, it is mandatory, और लोगों को बुला के उनको हटाने की कोशिश करते हैं। गांधी जी अड़े रहते हैं और फाइनली वही होता है जो हमने मूवीज में देखा, वीडियोस में देखा, उनको गाड़ी से फेंक दिया जाता है। शायद उस वाइट ने, उस जो गोरे व्यक्ति ने कल्पना नहीं की होगी कि बाद में जाके ये फेंकना इस स्तर पे चला जाएगा गांधी जी एक one of the biggest democracy, one of the biggest populated country से अंग्रेजों की चूल हिला देते हैं, उनको जड़ से नष्ट कर देते हैं वहां पे। तो the answer it Pietermaritzburg, यहां पे इनको फेंका गया था। ठीक है, Which one of the following sessions of Indian National Congress was for the first time attended by M K Gandhi, Mohandas Karamchand Gandhi? अच्छा, अब एक बात क्या है कि कई लोग कंफ्यूज होते हैं लखनऊ सेशन से, ठीक है, लखनऊ सेशन से कंफ्यूज इसलिए होते हैं क्योंकि ये पहला सेशन था, ये पहला सेशन था जहां पे गांधी जी को जो चंपारण सत्याग्रह है, ठीक है, चंपारण जो सत्याग्रह है वहां के लिए किसान आए थे मिलने के लिए कि ये ये दिक्कतें हैं, हमसे जुड़िए। ये पहला सेशन था जहां पे उनको मिले। लेकिन पूछा जा रहा है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वो पहला सेशन कौन सा था जिसे गांधी जी ने अटेंड किया था, वो कौन सा था? वो 1901 का कैलकाटा सेशन था जहां पे गांधी जी आए थे और अफ्रीका से जुड़े मुद्दों की बात की थी। ये वही समय था जब अफ्रीका, मतलब इवन भारत के जो भारत के जो प्रबुद्ध नेता थे, इवन भारत के जो अंग्रेज थे, उनको भी उन्होंने इस बात पे मनाया कि अफ्रीका में जो अत्याचार हो रहा है लोगों के साथ में वो अमानवीय है, रोका जाना चाहिए। उससे जुड़े ही बात को पारित कराने के लिए 1901 के सेशन में गांधी जी आए थे, कलकत्ता सेशन में गए थे। So the correct answer is Calcutta session. तब कलकत्ता था, अब कैलकाटा कोलकाता हो गया, सॉरी 1901, ठीक है। What is the correct chronological sequence of the following events in the political life of Mahatma Gandhi? ठीक है, तो मैंने एक आपको एक वो बताया था कोट जो कभी हमारे किसी गुरुजी ने बताया था कि मतलब याद करने का तरीका कि अरे चंपा देखो अहमद खड़ा है। सुनने में बड़ा हम लोग को मजाकिया सा लगा, लेकिन अभी तक याद है, चंपा अहमद खड़ा। तो चंपारण, अहमदा मिल स्ट्राइक, खेड़ा। और हमको पता है कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बहुत बाद में, ये तो 17-18 के टाइम था, ये 1920 के अराउंड होता है। तो इसका मतलब कि 1 2 3 4 यही होना चाहिए। तो answer is B, 1 2 3 4। Champa, Champaran Satyagraha, Ahmedabad mill strike, Kheda Satyagraha, then non cooperation movement. Champaran में तीन कठिया सिस्टम वाली बात की, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक जो प्लेग बोनस की बात हुई, खेड़ा में जो किसानों को परेशान किया जा रहा था वो वाले बात पे। तो Champaran, Ahmedabad, Kheda, non cooperation, this is the sequence and the answer is B. ठीक है, नेक्स्ट है अरेंज द फॉलोइंग इवेंट्स, इनको भी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। अब देखिए इसमें कुछ तो चंपारण के बाद अहमदाबाद, अहमदाबाद के बाद खेड़ा, ये तो हमको पता ही है। अब है कि satyagraha again Rowlatt Act. Now Rowlatt Act की जब बात करते हैं, ठीक है, बिना दलील, बिना वकील, बिना अपील का जो कानून जिसको कहा जाता था, उसके खिलाफ जो गांधी जी का सत्याग्रह होता है वो 1919 में हमें देखने को मिलता है। ठीक है, तो इसका मतलब कि होता इनके बाद में है। तो द करेक्ट सीक्वेंस जो होना चाहिए वो होना चाहिए 2 4 3 1, 2 4 3 1, A, A is the answer. ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, इवेंट्स को याद कीजिए, पैरेलली क्रोनोलॉजी बना के आप सही उत्तर तक पहुंच जाएंगे। अगला जो इसका है कि which one of the following satyagraha was not led by Mahatma Gandhi. पूछा इसमें से कौन सा सत्याग्रह था जिसे गांधी जी ने लेड नहीं किया, तो कौन कौन सा है? क्विट इंडिया मूवमेंट, बिल्कुल। देखा एक चीज और है, एक कंफ्यूजिंग इसमें है, मैं बता दूंगा उसमें क्या कौन सा बिल्कुल नहीं था उसको बता दूं। The answer is C, Bardoli, क्योंकि इसको लीड किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। जो बारदोली तालुका था गुजरात का, वहां के लोगों ने अपील की थी, इन्होंने लीड किया, सफलता पाई, जिसके बाद उन्हें सरदार का टाइटल मिला सरदार वल्लभ भाई पटेल को। तो आंसर तो बारदोली है। और खेड़ा का आपने बात किया, बिल्कुल किया था, सिविल डिसोबीडियंस का बिल्कुल किया था। क्विट इंडिया मूवमेंट पे कई कई जगह पे लिखा जाता है, चूंकि इनको पहले ही आगा खां पैलेस में अरेस्ट कर दिया गया था, वहां पे हाउस अरेस्ट में कर दिया गया था, एक जैसे जेल बना के उसमें कर दिया गया था, तो बहुत डायरेक्टली तो लीड नहीं किया था, लेकिन अगर इन तीनों में से इन तीनों से प्रॉपर जुड़े थे, वो इनसे जुड़े थे, बारदोली से जुड़े थे अपने पटेल जी, मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो the answer should be Bardoli Satyagraha. ठीक है, Next is, in the context of Indian history which of the following statements are correct regarding Vaikom Satyagraha. जो वायाकॉम सत्याग्रह है उसके रिलेटिव भारतीय इतिहास में कौन से कथन सही हैं? It was a satyagraha against untouchability and caste discrimination, बिल्कुल सही। ये जो अनटचेबिलिटी और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है, जो छुआछूत है और जो जातिगत भेदभाव है उसके खिलाफ था, बिल्कुल सही। Mahatma Gandhi participated in this satyagraha, बिल्कुल दोनों बातें सही हैं। त्रावणकोर एरिया में ये हुआ था और अगर आपने नाम सुना हो के कलप्पन और पेरियार जी का, तो वो भी उससे जुड़े हुए थे। तो त्रावणकोर में Vaikom Satyagraha, the answer should be both one and two, all the statements are correct. And yes, this was again untouchability and the caste discrimination, छुआछूत और जातिगत भेदभाव के खिलाफ था। अगला प्रश्न, Who was the first person to call Mahatma Gandhi father of the nation? किसने महात्मा गांधी को पहली बार कहा राष्ट्रपिता या फादर ऑफ द नेशन? अब देखिए, पहले तो मैं एक बात बता दूं कि कई बार आप किसी गलत सोर्स से या किसी गलत पोस्ट से आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसने बोला किसने बोला, पर जिस व्यक्ति को गांधी जी के बहुत अपोजिट खड़ा किया जाता है उसी व्यक्ति ने, यानी कि सुभाष चंद्र बोस ने बोला था गांधी जी को father of the nation first time. Answer D है। बात बताता हूं, 1938 हरिपुरा सेशन, 1939 त्रिपुरी सेशन, ठीक है, यहां पे वो सुभाष चंद्र बोस जो है वो निर्विरोध चुने जाते हैं कांग्रेस के अध्यक्ष। यहां पे वो पट्टाभी सीतारमैया को हरा के चुने जाते हैं कांग्रेस अध्यक्ष। लेकिन यहां पे वो असहमति की वजह से कांग्रेस से इस्तीफा दे देते हैं और ये असहमति पट्टाभी सीतारमैया या अन्य व्यक्तियों के बजाय ज्यादा है गांधी जी से होती है, क्योंकि गांधीयन फिलोसफी के थोड़े से अगेंस्ट वो काम करना चाह रहे थे। गांधी का सोशलिज्म और सुभाष चंद्र बोस का जो मार्क्सिज्म था, दोनों में काफी स्टार्च डिफरेंस था। तो he was a bit different on a different path, on different way. So that's why वो गांधी जी से वैचारिक रूप से अलग थे, पर इसका यह मतलब नहीं है कि गांधी जी को मानते नहीं थे, इज्जत उतनी ही थी। That's why वो 1944 में, I think जुलाई का समय था, 1944 में रेडियो से, ऑल इंडिया रेडियो से, सॉरी आजाद हिंद रेडियो से गांधी जी से विशेष मांगते हैं, बल्कि उनका आशीर्वाद लेते हैं कि फादर ऑफ द नेशन, यहां से स्वतंत्रता संघर्ष शुरू हो रहा है, आपके आशीर्वाद के आकांक्षी हैं। अब इंग्लिश में कहा हो, हिंदी में नहीं पता, मैं तर्जुमा बता रहा हूं आपको। तो Subhash Chandra Bose was the first person जिन्होंने आजाद हिंद रेडियो से गांधी जी को जुलाई 1944 में कहा था फादर ऑफ द नेशन. तो answer is Subhash Chandra Bose. Next, At the time of India's independence Mahatma Gandhi was, क्या थे? A member of Congress working committee, Congress working committee के सदस्य थे। Not a member of Congress, Congress के मेंबर नहीं थे। The president of the Congress, Congress के अध्यक्ष थे। The general secretary of Congress, Congress के जनरल सेक्रेटरी थे। The answer is not a member of Congress, क्योंकि हम सबको पता है कि 1934 के बाद उन्होंने कांग्रेस छोड़ ही दी थी। कांग्रेस पे उनका प्रभुत्व, दबदबा और प्रभाव था, उसके बाद भी था, आजादी के बाद तक था, लेकिन 1934 के बाद ऑफिशियली कांग्रेस से अलग हो गए थे। So answer should be B, not a member of Congress. Next, who addressed Gandhi ji as one man boundary force? बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है, इंसिडेंस है, ठीक है। वन मैन बाउंड्री फोर्स बात है इसका। पहले हम अगर आ, आ, ये जाने कि ये जुड़ा किस चीज से है, ठीक है, इसका जो रेफरेंस है वो कहां से है। आजादी का समय है, हिंसा अपने चरम पे है, कम्युनल हिंसा जो कम्युनल वायलेंस हो रहा था वो अपने चरम पे है, सांप्रदायिक हिंसा। पंजाब में पूरी फोर्स लगी है, रोक नहीं पा रही। लेकिन उधर पश्चिम बंगाल, वो उड़ीसा, वो जो वाला जो ईस्टर्न वाला पोर्शन था, वहां पे एक संत महात्मा अकेले दम पे लोगों के बीच में इतना प्रचलित था, इतना ज्यादा उसकी इज्जत थी कि लोगों को वो शांत करता जाता है, और एक बड़ी सेना जो नहीं काबू कर पा रही थी वो व्यक्ति कर रहा था, वो गांधी जी कर रहे थे। और इस बात को कोट करते हुए जो माउंटबेटन है, लॉर्ड माउंट लॉर्ड माउंटबेटन है, लास्ट वायसराय जो थे, वो कहते हैं कि हमारी पूरी सेना जहां कंट्रोल नहीं कर पाई वहां पे वन बाउंड्री मैन, मतलब जो गांधी थे, मतलब he has controlled the violence at very large stretch. That's why the statement, this quotation, this particular phrase was related with Gandhi ji, given by Mountbatten ने इसको दिया था, ठीक है। अगला प्रश्न, During the Indian freedom struggle, why did the Rowlatt Act arouse popular indignation? The thing is कि क्या इशू था इसके साथ में, तो it curtail the freedom of religion, religion पे नहीं बेस्ड था। It suppress the traditional Indian education, इस पे भी बेस्ड नहीं था। ध्यान रखिएगा किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, रॉलेट एक्ट की बात कर रहे हैं। It authorise the government to imprison people with without trial, it curb the trade union activities. तो अगर आप बहुत डिटेल में जानते हो तो अभी मैंने बात की थी बिना दलील, बिना वकील, बिना अपील का कानून, बहुत विरोध हुआ था, किसी को भी अरेस्ट कर सकते थे बिना किसी ट्रायल के, बड़ा ही मतलब कानून था लेकिन बहुत ही अजीब सा, बहुत रिग्रेसिव सा कानून था, ठीक है। So the answer is C, ये था रॉलेट एक्ट। अब पता है ना कि इसके बाद क्या हुआ था? बिल्कुल, the massacre of the crowd at Jallianwala Bagh at Amritsar took place at, हम सबको पता है, बड़ी ही बहुत ही नकारात्मक सा दिन था, 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस, जलियांवाला बाग बाग हत्याकांड, जहां पे हुआ क्या कि डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचली को अरेस्ट किए जाने के विरोध में लोगों ने शांतिपूर्वक वहां पे आ, आ, एक मतलब एकजुट हुए थे, बात कर रहे थे। अंग्रेज आते हैं उस पार्क, उस बाग में घेर के गोलियां चलाने लगते हैं और हम देखते हैं कि उस दिन कुछ लोगों की मृत्यु नहीं हुई, मानवता की मृत्यु हुई, मानवता की हत्या की गई। तो उत्तर क्या है? 13 अप्रैल 1919। अगला इसका देखा जाए तो which one of the following was not a cause for the uh, for uh, starting a non-cooperation movement? Non-cooperation movement, ठीक है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की जब हम बात करते हैं, ठीक है, एक चीज और चीज समझ लीजिए कि जो 1916 से लेके 1920 तक का फेज है, क्रोनोलॉजिकली बहुत बार पूछता है, पूछता है कि जो सत्याग्रह था, सविनय अवज्ञा था, इस तरह के जो आंदोलन है, ये इनका मतलब कालक्रम तो बड़ा ऐसा है कि क्लियर हो जाता है, लेकिन जब हमको चंपारण, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, खेड़ा, रॉलेट, इन सबको जब जोड़ना होता है तो जो असहयोग आंदोलन है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है, इस यहां तक आते आते एक क्रोनोलॉजी बन जाती है और अक्सर आयोग उसको पूछता है। हमको पता है कि इसमें से कौन सा पॉइंट नहीं था, तो क्वेश्चन ऑफ खिलाफत बिल्कुल पॉइंट था, एट्रोसिटी ऑफ इन पंजाब बिल्कुल पॉइंट था, रॉलेट टॉक बहुत बड़ा पॉइंट था, लेकिन सॉल्ट लॉ अभी पॉइंट नहीं था। 1930 बत्तीस के, 1930 से लेकर 32 के दौरान जो डांडी मार्च करते हैं गांधी जी, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करते हैं, सॉल्ट लॉ उससे रिलेटेड था, ठीक है। तो आंसर इसका होना चाहिए बी, सॉल्ट लॉ। बाकी तीनों जुड़े हैं असहयोग आंदोलन से, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से। अगला प्रश्न, Motilal Nehru was the leader of Swaraj party, who of the following was not in the party? Motilal Nehru Swaraj party के one of the founders. Swaraj party की स्थापना क्यों हुई मैंने शायद सेकंड वीडियो में बताया है, आप जाके देख सकते हैं। अब पूछा है कि इनमें से कौन पार्टी के मेंबर नहीं थे। श्रीनिवास अय्यर थे, चित्तरंजन दास फाउंडिंग मेंबर थे, विट्ठल भाई बिल्कुल थे। C Rajagopalachari was not the member of Congress, sorry Swaraj party at that time. Answer is C Rajagopalachari, ठीक है, कांग्रेसी थे। अगला, Simon Commission in 1928 came to India with purpose. 1928 में जो साइमन कमीशन आया उसका पर्पस क्या था? कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, यहीं पे कंफ्यूज नहीं होना है। क्या इसका इंप्रूव, एजुकेशन इंप्रूव करने के लिए आया था? नहीं। क्या एग्रीकल्चर सेक्टर में सुधार लाने के लिए आया था? बिल्कुल नहीं।
क्या मिलिट्री कैपेसिटी को इंप्रूव करने के लिए? नहीं, ये आया था एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के लिए। अब आपको पता होगा कि 1927-28 की जो बात हो रही है, साइमन कमीशन की बात हो रही है, इसी समय नेहरू रिपोर्ट आती है, उसको भी साइडलाइन कर दिया जाता है। तमाम लोग कोशिश करते हैं कानून बनाने की, लेकिन साइडलाइन कर दिया जाता है। फिर 1935 का एक्ट आता है जो कहीं ना कहीं एक दृढ़ आधारशिला रखता है, लेकिन उसका भी कांग्रेस विरोध करती है। ठीक है, तो 1928 जो ये 27 से लेके 28 तक का समय था, कई बार कानून बनाने की कोशिश हुई। अंग्रेजों ने एक कमीशन बनाया, साइमन कमीशन, जिसमें सारे गोरे थे, कोई भी भारतीय नहीं था। उसका उद्देश्य था एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म, जिस वजह से भारत भेजा जा रहा था। विरोध इसलिए हुआ क्योंकि भारतीय मेंबर नहीं था। विरोध के दौरान लाला लाजपत राय ने अपने सीने पे लाठियां खाई, विरोध किया, अंत तक टिके रहे। हालांकि उनकी मृत्यु हो गई, वो शहीद हो गए, लेकिन हम आज भी उन्हें याद करते हैं उनकी शहादत के लिए। तो जो साइमन कमीशन था एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म के लिए भारत आया था, प्रशासनिक सुधार के लिए, उत्तर है इसका ए। तो ये अंतिम प्रश्न था आज के वीडियो का, और ये चौथा पार्ट हमने खत्म किया। आगे भी पार्ट लाते रहेंगे। आप StudyIQ PCS में जुड़े रहिए, ये वीडियो सीरीज लगातार चलती रहेगी, डिसकंटिन्यू नहीं होगी। आपको अगर इससे किसी भी प्रकार का लाभ हो रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए, और किन विषयों पे आप चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, किसी प्रकार का और सजेशन है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। लेकिन एक आग्रह, StudyIQ dot com पर विजिट कीजिए, ro aro के हमारे प्रॉपर प्रबुद्ध बड़े ही शानदार कोर्स चल रहा है, उसमें आप वहां जाके डिटेल्ड उसका पीडीएफ देख सकते हैं, कोर्स के डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं। और अभी तक इस वीडियो को देखते रहने के लिए, स्टडी आईक्यू से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम था विकास, शुक्रिया।